आज तारीख है 10 मई और ये वर्षगांठ है अठारह सौ सत्तावन क्रांति की। ये तारीख हमारे इतिहास के पन्नों में अमर है, क्योंकि इस तारीख पर सबसे पहले हम भारतीयों को एहसास हुआ कि नहीं, अब पानी सर से ऊपर जा रहा है। अठारह सौ सत्तावन का संग्राम ब्रिटिश शासन के खिलाफ एक बड़ी और अहम घटना थी और इस क्रांति की शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मेरठ से हुई, जो धीरे धीरे कानपुर, बरेली, झांसी, दिल्ली, अवध आदि स्थानों पर फैल गई। क्रांति की शुरुआत तो एक सैन्य विद्रोह के रूप में हुई, लेकिन समय के साथ इसका रूप बदलता गया। ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध एक जनव्यापी विद्रोह के रूप में हो गया। ये विद्रोह था किसानों का, ये विद्रोह था उन भारतीयों का जो जुल्म का शिकार हो रहे थे, उन फिरंगी शासन का, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा गया। नमस्कार साथियों, मैं Atul Kumar Dixit और आप सभी का अतुल जनरल स्टडी पर स्वागत करता हूं। आज़ादी की पहली लड़ाई के इस वर्षगांठ के मौके पर आइए जानते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ खास बातें। 19वीं सदी की पहली आधी सदी के दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के बड़े हिस्से पर कब्जा हो चुका था। जैसे जैसे ब्रिटिश शासन का भारत पर प्रभाव बढ़ता गया, वैसे वैसे भारतीय जनता के बीच ब्रिटिश शासन, फिरंगी शासन के खिलाफ असंतोष फैलता गया। प्लासी का जो युद्ध हुआ उसके 100 साल बाद ब्रिटिश राज के दमनकारी और अन्यायकारी शासन के खिलाफ असंतोष विद्रोह के रूप में भड़कने लगा, जिसने भारत में ब्रिटिश शासन की नींव हिला दी। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की बात करें तो इससे पहले देश के कई हिस्सों में अलग-अलग घटनाएं घट चुकी थीं। जैसे कि 18वीं सदी के अंत में उत्तरी बंगाल में सन्यासी आंदोलन हुआ, तो लोग इसे सन्यासी विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। बिहार और बंगाल में चुनार आंदोलन हुआ। मध्य में कई किसान आंदोलन हुए। मालाबार के मोपला किसान और बंगाल के मुस्लिम किसानों द्वारा फराइजी आंदोलन हुआ। ये सभी छोटे-छोटे आंदोलन उस चिंगारी के लिए आग पैदा कर रहे थे। 18वीं सदी के पहले पांच दशकों में कई जनजाति विद्रोह भी हुए थे, जैसे कि मध्य प्रदेश में भीलों का, बिहार में संथालों का, उड़ीसा में गोंड्स और खोंड्स जनजातियों का। लेकिन इन सभी आंदोलन का प्रभाव क्षेत्र बहुत सीमित था, क्योंकि उस समय संचार के साधनों पर भारतीयों की उतनी पकड़ नहीं थी।
यानी कि कहें तो ये स्थानीय प्रकृति के आंदोलन थे। अंग्रेज़ों के खिलाफ जो संगठित पहला विद्रोह भड़का वह अठारह सौ सत्तावन में था। शुरू में तो ये सिपाहियों के विद्रोह के रूप में भड़का, क्योंकि बैरकपुर की छावनी में जब इनफील्ड राइफल में कारतूस लगाने की बात आई तो उस कारतूस में ये अफवाह उड़ी कि चर्बी वाले कारतूस हैं और जिन्हें दांतों से खींचना पड़ेगा, जिनमें गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया, जहाँ हिंदू गाय की चर्बी को और मुस्लिम सुअर की चर्बी को छूना भी अपराध समझते हैं। विद्रोह भड़क गया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख अन्य राजनीतिक कारण भी थे, जैसे कि सरकार की हड़प नीति और जिसका शिकार झांसी हुई थी। अंग्रेज़ों की विस्तारवाद नीति से ब्रिटिश भारत के गवर्नर लॉर्ड डलहौजी की दिमाग की उपज थी। रानी लक्ष्मीबाई के दत्तक पुत्र को झांसी की गद्दी पर बैठने नहीं दिया गया और इसी तरह यहाँ झांसी से भी विद्रोह पैदा हुआ। कानपुर, लखनऊ, बिहार और विद्रोह के पीछे धार्मिक कारणों में था कि लोग सोचते थे कि अंग्रेज़ क्रिश्चियन धर्म का, ईसाइयत का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आर्थिक कारण में था कि भारी भरकम टैक्स वसूला जा रहा था। भारतीय कच्चे उद्योगों, भारतीय कच्चे मालों को ले जाकर विदेश से विनिर्मित माल को महँगे दामों पर बेचा जा रहा था और भारत के कुटीर उद्योगों को चौपट किया जा रहा था। क्रांति पर बात की जाए तो ये दिन या महीनों में भी समाप्त नहीं होगी। अठारह सौ सत्तावन का संग्राम एक साल से ज़्यादा समय तक चला। अठारह सौ अट्ठावन के मध्य में कुचला गया। मेरठ में विद्रोह भड़काने के चौदह महीने बाद 8 जुलाई अठारह सौ अट्ठावन को आखिरकार कैनिंग ने घोषणा की कि विद्रोह को पूरी तरह दबा दिया गया। अगर बात करें इस आंदोलन की असफलता के कारण तो ये सीमित आंदोलन था, जैसे कि पूरे देश में फैल नहीं पाया। प्रभावी नेतृत्व का अभाव, सैन्य दुर्बलता, हमारे पास सीमित संसाधन थे, न संख्या बल न पैसा, मध्य वर्ग द्वारा हिस्सा नहीं लिया गया, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया गया। और साथ ही यहाँ के कुछ राजा रजवाड़े अंग्रेज़ों के साथ थे। लेकिन कुल मिलाकर इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने वो बीज बोया जिसका वृक्ष उन्नीस सौ सैंतालीस पंद्रह अगस्त को हमने उसका फल खाया। तो चलिए इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं आपसे किसी नई घटना, परिघटना, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।